आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Ballast कि Ballast क्या होता है, उसे हम क्यों रेलवे ट्रैक में यूज़ करते हैं, उसका रिक्व-, आपका रिक्वायरमेंट क्या होता है एक अच्छे Ballast का, फंक्शन क्या होता है Ballast का, और लास्ट में हम पढ़ेंगे कि कितने प्रकार के Ballast होते हैं, that is types of Ballast के बारे में। तो सबसे फर्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है आज Ballast क्या होता है। तो ये नीचे बॉटम में दो डायग्राम होंगे जिसमें आपको दिख रहा होगा, विजिबल होगा, ये जो मटेरियल होता है इसी को हम क्या कहते हैं, Ballast। ये रेलवे ट्रैक में यहाँ पे भी यूज़ होगा आपका दो रेल के बीच में, और साथ ही साथ इसके साइड्स पे भी हम Ballast को प्रोवाइड करते हैं। तो, अ, Ballast होता क्या है? Ballast is the granular material, usually broken stone or brick, shingle or kankar, gravel or sand, placed and packed below and around the sleeper to transmit load from sleeper to formation and at the same time allowing drainage of the track. It provides a suitable foundation for the sleeper and also hold the sleeper in their correct level and position, preventing their displacement by lateral or longitudinal thrust. The lateral stability of a track depends on the ballast. ये कहता है कि Ballast आपका क्या होता है, ग्रैनुलर मटेरियल होता है, जैसा कि आपका क्या हो गया, ब्रोकन स्टोन हो गया, सैंड हो गया, ग्रेवल हो गया, ब्रोकन ब्रिक्स हो गया, पेबल्स हो गया, ये सबको हम क्या कहते हैं, Ballast कहते हैं। Ballast का फंक्शन ये होता है, ये क्या करता है, लोड को ट्रांसफ़र करता है। तो लोड आपका पहले किस में आता है, आपका रेल में आता है, रेल से लोड ट्रांसफ़र होता है उसके सेकेंड मेंबर पे, किस पे, स्लीपर पे। अब स्लीपर से ये जो लोड है वो जाता है किस पे, आपका Ballast में। तो Ballast क्या करता है, उन लोड में से कुछ लोड को वो खुद एब्सॉर्ब कर लेता है और बाकी बचे हुए लोड को वो ट्रांसमिट कर देता है अपने बॉटम की लेयर पे, जिसे हम फॉर्मेशन कहते हैं। नेक्स्ट, Ballast को प्रोवाइड करने का एक और फंक्शन ये होता है कि ये ड्रेनेज प्रोवाइड करता है जो रेन वाटर आता है उसके लिए। तो ये क्या करता है, जो बारिश का पानी आता है हमको उसको क्या करना है, रेलवे ट्रैक में जमा होने से प्रिवेंट करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, Ballast का यूज़ करते हैं, क्योंकि Ballast अनइवन शेप के स्टोन्स होते हैं, तो ये क्या कर लेते हैं, उनमें प्रेजेंट जो वॉइड्स रहते हैं वो क्या काम करते हैं, वाटर को ईजिली ड्रेन आउट करने का काम करते हैं। इसलिए भी हम क्या करते हैं, Ballast का यूज़ करते हैं। अब ये बोलता है कि Ballast आपका क्या करता है, लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल थ्रस्ट जो जनरेट हो रहा है आपके रेलवे ट्रैक में, उसके कारण वो क्या करता है, ट्रैक को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, ताकि आपका जो स्लीपर है अपने पोजीशन से डिस्प्लेस ना हो। तो आप ये भी कह सकते हो कि स्लीपर को अपने पोजीशन पे कंटिन्यूसली मेंटेन करने के लिए भी हम क्या करते हैं, आपका Ballast का यूज़ करते हैं और आपको प्रॉपरली रेल ट्रैक जो है वो वर्क करे, इसलिए क्या करते हैं हम Ballast का यूज़ करते हैं ताकि वो शॉक एंड वाइब्रेशंस को एब्जॉर्ब कर सके। तो यही Ballast के डेफिनेशन में लिखा है। नेक्स्ट है हमारा रिक्वायरमेंट ऑफ गुड Ballast की Ballast का क्या रिक्वायरमेंट होता है। फर्स्ट ये बोलता है कि आपका जो Ballast है it should resist crushing under dynamic loads. Dynamic load का मतलब यहाँ पे है आपका जो आपका लाइव लोड आता है ट्रेन का, उसे ही हम क्या कहते हैं dynamic load. Dynamic load unpredictable load होता है जिसमें आप लोड की वैल्यू को एनालिसिस नहीं कर सकते कि अब कितना लोड का वैल्यू बढ़ेगा या कम होगा। ये डिपेंड करेगा उसके ऊपर जो व्हीकल मूव कर रहा है ट्रेन के ऊपर कि आपने उसमें कितनी लोडिंग दी है। तो ये बोलता है कि ये अनइवन लोडिंग जो होता है डायनेमिक लोड, वो उसको ईजिली रेजिस्ट कर देना चाहिए और उसके कारण जो Ballast है उसमें क्रशिंग नहीं होनी चाहिए। अगर क्रशिंग होगा तो आपका जो स्टोन है वो कन्वर्ट होगा स्मॉल साइज के स्टोन्स में, then वो अगेन क्रशिंग के कारण वो कन्वर्ट हो जाएगा पाउडर के फॉर्म में, और एक बार अगर आपका स्टोन पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया तो वो आपके रेलवे ट्रैक को डस्टी बना देगा, जो कि आपका ट्रैक को आप सक्सेसफुली आप देखोगे तो उसमें प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और ट्रेन को मूव करने में ऑब्जेक्शंस क्रिएट करेगा। नेक्स्ट है the designed depth of the ballast should be able to distribute the weight of passing trains on the formation underneath uniformly. ये बोलता है कि आप जो Ballast प्रोवाइड कर रहे हो उसका जो डेप्थ है वो सफिशिएंट होना चाहिए ताकि जो भी लोड वो स्लीपर से ट्रांसमिट कर रहा है बॉटम की लेयर्स में वो उस पर यूनिफॉर्मली लोड को ट्रांसमिट कर सके। नेक्स्ट है it should make the track dusty, it should not make the make the track dusty due to powder formation under dynamic wheel loads. ये मैंने फर्स्ट पॉइंट में ही एक्सप्लेन कर दिया है कि आपका डस्ट क्रिएट नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका मतलब बोल सकते हो आपका स्टोन जो है वो क्रश करके पाउडर फॉर्म में नहीं कन्वर्ट होना चाहिए, नहीं तो ये आपके रेलवे ट्रैक को डस्टी बना देगा। नेक्स्ट है it should be reasonably elastic. ये बोलता है कि आपका जो मटेरियल है उसमें इलास्टिक की प्रॉपर्टी होनी चाहिए ताकि वो लोड के कारण थोड़ा अपने आप को एडजस्ट करके उसको सक्सेसफुली कैरी कर सके। Next, it should be able to, it should have resistance to abrasion and weathering. Abrasion का मतलब होता है जब जो दो पार्टिकल्स आपस में घिस जा घिसते हैं या टकराते हैं तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, एब्रेशन कहते हैं। तो ये आपका रेलवे ट्रैक में कब होगा, जब आपका ट्रेन हाई स्पीड से मूव करेगा तो वो क्या करता है, वाइब्रेशंस जनरेट करता है और यही वाइब्रेशंस के कारण आपका जो Ballast है वो आपस में टकराते हैं। तो ये बोल रहा है वो आपस में टकराने के कारण उनमें कोई भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए।
Next, it should be non porous to provide durability to the ballast. आपका जो Ballast के रूप में आप जिन मटेरियल को यूज़ कर रहे हो वो नॉन पोरस नेचर के होने चाहिए। अब पोरस और नॉन पोरस क्या होता है एक बार आप इसको समझ लीजिए। पोरस का मतलब ये होता है कि ऐसे मटेरियल जिनमें बहुत सारे वॉइड्स हैं और इन वॉइड्स के का, जिसमें बहुत, जैसे कि आप बोल सकते हो जैसे कि स्पंज हो गया, उसमें क्या है बहुत सारे वॉइड्स हैं, तो आप जैसे पानी के कुछ ड्रॉप्स डालोगे तो वो स्पंज क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। वो एब्जॉर्ब इसलिए करता है क्योंकि इसमें बहुत सारे वॉइड्स हैं और ये वॉइड्स में आपके क्या फिलअप हो जाते हैं, वाटर जाके फिलअप हो जाते हैं। नेक्स्ट, नॉन पोरस का मतलब ये होता है ऐसे मटेरियल जो जिनमें वॉइड्स नहीं होते और वो बिल्कुल भी कोई भी वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता। तो ये बोलता है कि आप जो Ballast के रूप में मटेरियल यूज़ कर रहे हो वो नॉन पोरस नेचर के होने चाहिए। नेक्स्ट है, it should hold the sleeper laterally and longitudinally under all conditions traffic specially on the curves. ये बोलता है कि आपके स्लीपर को प्रॉपर अपने पोजीशन पे होल्ड करके रखने की क्षमता आपके Ballast में होनी चाहिए, चाहे वो आपका जो ट्रैक है वो स्ट्रेट ट्रैक हो या उसमें कर्व आ रहे हो। कर्व का मतलब स्ट्रेट ट्रैक मतलब ये एक स्ट्रेट लाइन में ही आपका ट्रैक है, और कर्व ट्रैक का मतलब होता है कि कहीं पे आपका ऐसा टर्न्स आ रहा है रेलवे ट्रैक में, तो ये पोर्शन को ही आप क्या कहोगे, कर्व ट्रैक्स कहोगे। नेक्स्ट है, it should be able to facilitate easy drainage to rain water. ये बोलता है ड्रेन आपका जैसे ही रेन वाटर आए ये इमीडिएटली उसको ड्रेन आउट कर देना चाहिए और कोई भी वाटर को ये स्टोर करके ट्रैक में नहीं रखना चाहिए। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए आप जो Ballast रेलवे ट्रैक पे यूज़ कर रहे हो उसमें। नेक्स्ट लिखा है फंक्शन ऑफ Ballast, कि Ballast का क्या-क्या फंक्शन होता है रेलवे ट्रैक पे, जिसको मैंने अभी आपको रिक्वायरमेंट में पढ़ाया है। सेम चीज़ को आपको फंक्शन में लिखना है, लेकिन इसमें जो फर्स्ट लाइन रहेगा उसमें आ जाएगा it provide आ जाएगा और उस रिक्वायरमेंट में था it should हो जाएगा। सेम चीज़ को ही इसमें आपको लिखना है। जैसे कि फंक्शन में आप बता सकते हो कि ये गुड क्वालिटी का होना चाहिए, इसमें पोरस, पोर, पोर्स नहीं होने चाहिए, मतलब आपका जो Ballast आप यूज़ करोगे वो नॉन पोरस नेचर का होता है। क्यों नॉन पोरस नेचर का होने के कारण ये जो वॉइड्स है उसमें आपके क्या होते हैं, पानी आके जमा नहीं होते, जिनके कारण आपका जो स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी है इस ट्रैक का वो मेंटेन रहता है। Ballast का फंक्शन ये भी होता है कि वो स्लीपर को अपने पोजीशन पे होल्ड करके रखता है और क्या करता है आपका, आपके ट्रैक को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट आप ये भी बोल सकते हो कि आपका जो ट्रैक का फाउंडेशन है वो आपका Ballast फॉर्म करने में हेल्प करता है। ये बोल सकते हो आप कि वो फाउंडेशन या एक लेवल सरफेस बनाने में ट्रैक का आपको हेल्पफुल करता या हेल्प करता है। नेक्स्ट आप ये बोल सकते हो कि आपका वेजिटेशन के ग्रोथ या फिर प्लांट ग्रोथ को ये क्या करता है, आपका Ballast एलिमिनेट कर देता है, जो कि एक बहुत बड़ा ऑब्स्ट्रक्शन होता है रेलवे ट्रैक पे। नेक्स्ट ये बोलता है कि आपका अनइवननेस को एलिमिनेट कर देता है ट्रैक के। नेक्स्ट आप बोल सकते हो लैटरल और लॉन्गिट्यूडनल स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है ट्रैक में। नेक्स्ट ये बोल सकते हो कि जो भी एब्जॉर्प्शन, रोलिंग या सडन इम्पैक्ट लोड है, इसको एब्जॉर्ब करने की इसमें क्षमता होती है। नेक्स्ट है आपका types of ballast. Types of ballast आपके डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो सबसे फर्स्ट लिखा है ब्रोकन स्टोन्स, सेकेंड है आपका क्या ग्रेवल, नेक्स्ट है आपका ऐश, सैंड, मुरुम, कंकर, brick ballast, blast furnace slag, selected earth. अब ये जिस ऑर्डर में लिखा है ये आपका लिखा है किसमें आपका कि कौन सा मटेरियल मोस्टली हम ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो सबसे ज़्यादा हम यूज़ करते हैं ब्रोकन स्टोन्स को। नेक्स्ट अगर ब्रोकन स्टोन अवेलेबल नहीं है तो हम ग्रेवल या रिवर पेबल्स को यूज़ करते हैं। अगर ये दोनों भी अवेलेबल नहीं है तो हम ऐश को यूज़ करते हैं। अगर वो भी अवेलेबल नहीं है तो सैंड को यूज़ करेंगे, then मुरुम को यूज़ करते हैं, then कंकर, brick ballast, blast furnace slag and selected earth. ये हम सबसे लास्ट में यूज़ करते हैं। अगर हमको कुछ भी अवेलेबल नहीं है तब हम इन मटेरियल को यूज़ करेंगे। नेक्स्ट सबसे फर्स्ट हम पढ़ेंगे कि ब्रोकन स्टोन किसे कहते हैं। जैसा कि आप डायग्राम में आपको क्लियर होगा कि ब्रोकन स्टोन किसे कहते हैं। ये मैंने रियल इमेजेस यूज़ किए हैं ताकि आप ज़्यादा अच्छे से इसे समझ सको। अब ब्रोकन स्टोन होता क्या है? This is the best material for ballast and almost all important tracks are provided with stone ballast. ये बोलता है कि जो ब्रोकन स्टोन होते हैं वो बेस्ट मटेरियल है आपका एज अ Ballast के रूप में यूज़ करने के लिए रेलवे ट्रैक पे, और ये सभी इम्पॉर्टेंट ट्रैक्स पे इसको जनरली यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है broken stone satisfy all the specification and requirement of good ballast. आपका जो ब्रोकन स्टोन है वो सारा जो रिक्वायरमेंट और जो भी स्पेसिफिकेशंस हमने Ballast के बारे में पढ़ा है ये इसको फुलफिल करता है रेलवे ट्रैक पे। नेक्स्ट लिखा है the best stone for ballast is a non porous, hard and angular which does not flake with when broken. ये बोलता है कि जो आपका Ballast है वो क्या होता है, आपका ब्रोकन स्टोन वो नॉन पोरस नेचर का होता है, साथ ही साथ वो क्या होता है हार्ड होता है और उसमें नंबर ऑफ वॉइड्स कम होते हैं क्योंकि वो नॉन पोरस नेचर का है, और उसका जो शेप होता है वो एंगुलर शेप का होता है, जिसके कारण ये क्या है, लोड आने के कारण ये ब्रेक नहीं होता और एज it is क्या रहता है, अपना जिस जिस हिसाब में से आपने उसको डाला है वो वैसे ही मेंटेन रहता है। ये माना जाता है कि जो इग्नियस रॉक होता है उसको हम एक्सीलेंट रिजल्ट देता है अगर हम उसे Ballast के रूप में यूज़ करते हैं। और जनरली इंडिया में इग्नियस रॉक को ही यूज़ किया जाता है क्योंकि ये बहुत अच्छा क्वालिटी प्रोवाइड करता है एज अ Ballast के रूप में। आ, जो हार्ड रॉक अवेलेबल नहीं है तो हम क्या करते हैं, सैंड स्टोन और लाइम स्टोन को भी हम Ballast के रूप में यूज़ कर लेते हैं। और जनरली जो साइज़ हम प्रेफर करते हैं Ballast का, ब्रोकन स्टोन का, वो रहता है 5.08 सेंटीमीटर टू 1.9 सेंटीमीटर और साइज़ ऑफ स्टोन को हम प्रेफर करते हैं for better stability of the railway track. यही आपके बॉटम के लाइन में मेंशन किया है कि हमको साइज़ कौन सा चूज़ करना चाहिए। तो ये हो गया आपका ब्रोकन स्टोन के बारे में। नेक्स्ट है हमारा ग्रेवल किसे कहते हैं। तो जो आप बोल सकते हो, ये जो दिख रहे हैं आपके राउंडेड राउंडेड शेप के, ये जो राउंडेड राउंडेड शेप के आपको एग्रीगेट्स दिख रहे हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, ग्रेवल बोलते हैं या फिर पेबल्स बोलते हैं। इनको भी रेलवे ट्रैक में यूज़ किया जाता है। इनको हम रेलवे ट्रैक में तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास broken brick broken stones available ना हो। तो ये हमारा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट मटेरियल है जिसे हम Ballast के रूप में यूज़ करते हैं। तो इसमें लिखा है कि ग्रेवल हमको मिलता कहाँ से, हमारा रिवर बेड से मिलता है। नदी के नीचे जो नीचे स्टोन जमा होते हैं वही स्टोन को हम क्या कहते हैं, ग्रेवल कहते हैं या फिर पेबल्स कहते हैं। ये क्या करता है, जो स्मूथ पेबल्स होते हैं या फिर राउंडेड शेप के जो आपको पेबल्स मिलेंगे नदी के नीचे, इनको हम एज it is use नहीं कर सकते रेलवे ट्रैक में। और क्यों, इसलिए हम इसको क्या करते हैं, इनको ब्रेक करते हैं और छोटे पार्ट्स में इनको हम कन्वर्ट करते हैं। क्योंकि अगर स्मूथ को हम यूज़ कर रहे हैं तो स्लीपर का अपने पोजीशन से डिस्प्लेस होने के चांसेस होते हैं स्मूथनेस के कारण। और अगर इसको ब्रेक नहीं करेंगे हम तो अच्छी पैकिंग भी नहीं हो पाएगी आपका Ballast का विथ रिस्पेक्ट टू आपके स्लीपर। इसलिए भी हम क्या करते हैं, ये स्मूथ पेबल्स को ब्रेक करके हम इसको छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट करते हैं। जब हम स्टोन को रैमिंग करके स्लीपर के नीचे जब हम डाल देते हैं तो उसे हम उस पैकिंग को हम क्या कहते, उसी पैकिंग को कहते हैं आपका क्या, आपका जो स्टोन जो हम सॉरी आपका जो स्टोन को जब हम रैम करते हैं या बोल सकते हो जब हम उसको ब्रेक करते हैं और जब हम इसे स्लीपर के नीचे जब यूज़ करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, पैकिंग कहते हैं।
और इसके ऊपर जो Ballast का लेयर आता है स्लीपर के आसपास, उसे हम बॉक्सिंग कहते हैं। या ये आपका लास्ट यहाँ लाइन पे मेंशन किया है कि पैकिंग, बॉक्सिंग और Ballast क्रिब किसे कहते हैं। Ballast क्रिब हम क्या कहते हैं कि ये मान के चलो हमारा रेलवे ट्रैक है और यहाँ पे आपका स्लीपर है, तो ये जो स्लीपर्स के बीच में जो आप Ballast को यूज़ करते हो, इन्हीं को आप क्या कहते हो, Ballast क्रिब कहते हो। तो क्या होता है, the loose ballast between the two adjacent sleeper is known as ballast crib. दो स्लीपर के बीच में जो लूज Ballast आप डालते हो उसी को आप क्या कहते हो, Ballast क्रिब कहते हो। तो ये हो गया आपका क्या, ग्रेवल के बारे में। नेक्स्ट है हमारा ऐश और सिंडर्स। ये आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये आपका क्या है, एकदम ही स्मॉल साइज के रहते हैं और इनको हम यूज़ करते हैं रेलवे ट्रैक में Ballast के रूप में। ये बोलता है this material is available in large quantities on railway from coal being used in locomotives. ये बोलता है कि आपको ये मिलेगा कहाँ से मटेरियल, जो कोल आपका कोल इंजन जहाँ पे यूज़ होते हैं, जैसे कि आपका पुराने ट्रेन्स जो हैं कोल से रन करते थे, वहाँ पे जो बाई प्रोडक्ट हमको मिलता है वो क्या रहता है, वहाँ से हमको ऐश मिलता है और इसी को हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं इन रेलवे ट्रैक Ballast के रूप में। ये क्या कहता है, ड्रेनेज क्वालिटी बहुत अच्छा होता है इसका, क्योंकि ये एक पोरस मटेरियल होते हैं, इसलिए ये ईजिली क्या कर देते हैं, वाटर को ड्रेन आउट कर देते हैं। बहुत सारे स्मॉल स्मॉल स्पेसिंग होती है इसमें, जिसके कारण वाटर आपका ईजिली ड्रेन आउट हो जाता है। इसको जनरली हम साइड्स पे यूज़ करते हैं, क्योंकि अगर सेंटर पे करेंगे तो व्हील लोड के कारण पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, इसीलिए इसको हम क्या करते हैं, साइड्स पे यूज़ करते हैं, स्लीपर के बीच में इसको यूज़ नहीं करते। ये स्लीपरी नहीं होता और वाटर को भी रोक के आपका नहीं रखता। तो ये क्या जनरली ये क्या कर देगा, आपका वाटर को ईजिली ड्रेन आउट कर देता है। और ये क्या करते हैं, हम इसको जनरली रेलवे स्टेशंस पे और फुटपाथ पे यूज़ करते हैं इसको बिछाने के लिए। इसका ड्रॉबैक ये होता है कि ये कोरोसिव प्रॉपर्टी का होता है और अगर हम इसको रेलवे ट्रैक में यूज़ करेंगे तो ये क्या करेगा, आपका जो रेल्स है उसको ईज़िली क्या कर देगा, कोरोड कर देगा। और मान के चलो यदि आप स्लीपर में स्टील स्लीपर को यूज़ कर रहे हो तो ये उसे भी ईज़िली क्या कर देगा, कोरोड कर देगा, जिसके कारण आपका जो ट्रैक है वो डैमेज हो जाएगा। और ये भी बोल सकते हो कि अगर हमको टेम्पररी कोई ट्रैक फॉर्म करना है तो उस समय हम इसको थोड़े समय के लिए टेम्पररी ट्रैक के फॉर्मेशन के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं ऐश और सिंडर्स को। यही इसके डेफिनेशन यहाँ पे एक्सप्लेन किया है पैराग्राफ में। इसको आप जब एक बार रीड आउट करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका सैंड। ये मैंने रियल इमेज यूज़ किया है कि सैंड को हम कैसे रेलवे ट्रैक पे यूज़ करते हैं ताकि आप अच्छे से समझ सको।
ये बोलता है कि सैंड जो है बहुत ही चीप मटेरियल है और ये एक्सीलेंट ड्रेनेज प्रॉपर्टी होता है क्योंकि जो आपका सैंड होता है उसमें बहुत स्मॉल स्मॉल स्पेसिंग होता है, जिसके कारण आपका जो पानी है वो उसमें जमा नहीं होता और ईजिली ड्रेन आउट हो जाता है। एज़ कंपेयर आपका जो सैंड होता है, जैसे कि आप जानते होंगे कि दो टाइप साइजेस में अवेलेबल होता है, कोरस सैंड और फाइन सैंड। तो हम जनरली कोरस सैंड को प्रेफर करते हैं और फाइन सैंड को प्रेफर नहीं करते। इसलिए नहीं करते क्योंकि कोरस सैंड क्या करता है, जिस स्पीड से वाटर को ईजिली ड्रेन आउट करेगा, आपका फाइन सैंड उतनी ईजिली वाटर को ड्रेन आउट नहीं कर पाता। साथ ही साथ ये आपको एक साइलेंट ट्रैक प्रोड्यूस करेगा और क्योंकि ये ज़्यादा साउंड जनरेट नहीं करता, जब आप सैंड को यूज़ करोगे रेलवे ट्रैक पे एज अ Ballast, तो आपका जो साउंड प्रोड्यूस होता है ट्रैक में वो नहीं प्रोड्यूस होगा। सैंड का ड्रॉबैक भी है इसको यूज़ करने का, ये है कि आ, कि सैंड जो है वो वो उड़ जाता है, हवा या वाइब्रेशन के कारण अपने पोजीशन से ब्लोन अवे हो जाता है, जिसके कारण ये क्या करता है, कभी-कभी जो रेल है उसके ऊपर आ जाता है और इसके कारण जब ट्रेन स्पीड से मूव करती है तो ट्रेन का जो व्हील होता है और रेल है उसमें वियर एंड टीयर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। वियर एंड टीयर इसलिए होगा क्योंकि रेल के ऊपर आपका क्या आ गया है, सैंड आ गया है। अब सैंड क्या कर रहा है, व्हील और रेल के बीच में फ्रिक्शन जनरेट कर रहा है, जिसके कारण वियर एंड टीयर होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तो कभी-कभी सैंड को उड़ने से प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, स्टोन या फिर ब्रोकन ब्रिक का एक लेयर टॉप लेयर में डाल देते हैं ताकि आपका जो सैंड है वो वाइब्रेशंस के कारण या तेज़ हवा के कारण अपने पोजीशन से उड़े मत। तो यही एक्सप्लेन किया है ये जो सैंड का जो पार्ट है उसमें, इसको एक बार आप लोग ज़रूर रीड आउट करिएगा और कहीं पे भी डाउट होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका मुरुम। मुरुम का इमेज आपको दिख रहा होगा, मैंने दो इमेज लगाए हैं। एक में आपको दिख रहा होगा कि मुरुम कैसे दिखता है, ये क्या होता है, इसमें क्ले क्ले का भी प्रॉपर्टी होता है एज वेल एज इसमें राउंडेड शेप के स्मॉल स्मॉल स्टोन्स भी प्रेजेंट होते हैं। इनको इस तरीके से रेलवे ट्रैक में डाला जाता है। तो इसमें ये लिखा है कि ये एक सॉफ्ट एग्रीगेट होता है। ये जनरली आपका फॉर्म कैसे होता है, जब आपका लेटराइट सॉइल जो होता है, जब आप टाइप्स ऑफ सॉइल पढ़ेंगे तो उसमें आएगा आपका लेटराइट सॉइल। तो जब लेटराइट सॉइल डिकम्पोज होता है तो वो एक नए प्रकार में कन्वर्ट होता है और उसे ही हम क्या कहते हैं, आपका मुरुम कहते हैं। तो जो मुरुम है आपको दो कलर में अवेलेबल होता है, एक तो रेड कलर में होता है और दूसरा आपका येलोइश कलर में होता है। तो ये क्या करते हैं कि इस इसमें जब ये डिकम्पोज होता है तो सारे पार्ट्स इसके डिकम्पोज नहीं होते, तो कुछ डिकम्पोज होते हैं तो पाउडर फॉर्म में रहते हैं और कुछ आपका स्मॉल स्मॉल साइज के लेटराइट स्टोन्स रहते हैं, जिसको मैंने कहा था कि जो पोर्शन स्टोन का रहेगा वो आपका लेटराइट स्टोन कहलाता है।
ये न्यूली ऐड है आपका रेलवे ट्रैक पे और इसको साइड्स में भी कॉमनली हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपका कंकड़, जहाँ पे आपका ये होता है कंकड़, जहाँ पे आपका ब्रोकन स्टोन ईजिली अवेलेबल नहीं होता, वहाँ पे हम इसे यूज़ करते हैं। ये ईजिली पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है अंडर लोड, इसीलिए हम इसका जनरली यूज़ करना अवॉइड करते हैं। ये जनरली आपका जो मीटर गेज है एंड नैरो गेज के ट्रैक में इसे हम यूज़ करते हैं, जहाँ आपका ट्रैफिक ज़्यादा नहीं होता। नेक्स्ट है हमारा ब्रिक Ballast. ब्रिक Ballast आपको इमेज में दिख रहा होगा कि कैसे हम ब्रिक को ब्रेक करके स्मॉल पार्ट में कन्वर्ट करते हैं और उसे रेलवे ट्रैक में हम यूज़ करते हैं। तो जो ओवर बर्न्ट है, जो आपकी जो, जो किल में हम ब्रिक को बर्न करके पकाते हैं तो कुछ ब्रिक्स क्या हो जाते हैं, ज़्यादा पक जाते हैं, तो एक हार्ड स्टोन का फॉर्म ले लेते हैं। उन स्टोन्स को हम कहते हैं ओवर बर्न्ट ब्रिक्स। और उन्हीं और हम ब्रोकन ब्रिक जो बड़े साइज़ के ब्रिक होते हैं उनको भी ब्रोक करके एज अ ब्रिक Ballast हम यूज़ कर लेते हैं। ये जल्दी, बहुत जल्दी पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं अंडर हैवी लोड्स, इसलिए इनका भी हम यूज़ जनरली अवॉइड करते हैं। ये हम टेम्पररी रेल ट्रैक फॉर्मेशन के लिए ब्रोकन ब्रिक्स को यूज़ करते हैं, लेकिन ये एक अच्छा ड्रेनेज प्रोवाइड करते हैं और रेल ट्रैक को में वाटर को स्टोर होने से अवॉइड करते हैं। तो टेम्पररी ट्रैक फॉर्मेशन के लिए हम इसे यूज़ करते हैं, लेकिन ये आपका अगर आप यूज़ करोगे तो आपका जो रेल है उसको ईजिली कोरुगेट कर देगा, तो इसको भी हम अवॉइड करते हैं। नेक्स्ट है हमारा blast furnace slag. Blast furnace slag हमें कहाँ से मिलता है? जब किसी फैक्ट्री में हम आयरन बनाते हैं तो आयरन जब मैन्युफैक्चर होता है तो उसका जो बाई प्रोडक्ट हमको मिलता है वो उसे ही हम क्या कहते हैं, ब्लास्ट फर्नेस स्लैग कहते हैं। इसका डेंसिटी बहुत हाई होता है और ये एक हार्ड मटेरियल होता है जिसे हम रेलवे ट्रैक में एज अ Ballast के रूप में यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि आप देख रहे होंगे ये एट पॉइंट है तो इसका जो आप बोल सकते हो इम्पोर्टेंस उतना ज़्यादा नहीं है, इसीलिए अगर कोई भी मटेरियल अवेलेबल नहीं है उसी कंडीशन में हम इसे यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है हमारा selected earth. Next sorry last है हमारा सेलेक्टेड अर्थ। सेलेक्टेड अर्थ को हम जनरली साइड पे यूज़ करते हैं, हार्ड क्ले को यूज़ करते हैं, टेम्पररी ट्रैक फॉर्मेशन के लिए इसे हम यूज़ करते हैं। जब हमारा कोई भी मटेरियल अवेलेबल नहीं है और हमको टेम्परेरी एक ट्रैक फॉर्म करना है इमीडिएटली अर्जेंटली, उस कंडीशन पे जो आपका मटेरियल या जो सॉइल हमको ईजिली अवेलेबल होता है उस पर्टिकुलर एरिया में, तो वहाँ पे जो अवेलेबल मटेरियल है उसको यूज़ करके हम और क्या करते हैं, ट्रैक का फॉर्मेशन करते हैं। तो मेरे ख्याल से अब Ballast का पोर्शन आपको क्लियर होगा कि हम Ballast क्या होता है, क्यों यूज़ करते हैं, उसका फंक्शन क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं। तो इसमें कोई भी डाउट होगा तो आप मुझसे बिल्कुल पूछ सकते हैं। Thank you.